मधु रसोई में खाना बना रही थी। उसकी सास जानकी वहीं पर खड़ी थी। इतने में मधु को पाद आ गई और उसने मन ही मन सोचा, अरे यार, अब क्या करूँ? धीरे से छोड़ देती हूँ। मधु ने धीरे से पाद मार दिया, लेकिन उस पाद की इतनी बदबू थी कि जानकी ने हाथ से अपनी नाक बंद कर ली। अरे बहू, <laughs> ये बदबू कहाँ से आ रही है? पता नहीं माँ जी, बाहर से आ रही होगी। मधु ने बात को टाल दिया। मधु के पेट में हमेशा से ही कुछ न कुछ गड़बड़ चलता रहता था, इसीलिए मधु हमेशा परेशान रहती है। शादी से पहले सब कुछ सही था, लेकिन मधु के ससुराल में बहुत ज़्यादा मसालेदार खाना खाया जाता है, इसीलिए शादी के बाद से ही मधु के पेट में गड़बड़ शुरू हुई है। शादी के बाद मधु जब पहली बार रसोई में घुसी, तब उसकी सास ने कहा, ये क्या बहू, इतना सा मिर्च पाउडर क्यों दे रही हो? और डालो। और लेकिन ज़्यादा तीखा खाने से पेट खराब हो जाता है। अरे हम लोगों को कुछ नहीं होता है, तो मिर्च पाउडर डालो। मधु ने बहुत ज़्यादा मिर्च पाउडर डाल दिया, लेकिन खाते समय उसके ससुर ने कहा,
अरे ये खाने में टेस्ट नहीं आ रहा है, तीखापन थोड़ा कम है।
मधु के पति रमेश ने कहा,
मधु, और ज़्यादा मिर्च डाला करो, हम तीखा खाते हैं।
लेकिन मधु को तीखा खाने की आदत नहीं थी, इसीलिए कुछ ही दिनों में वो बीमार पड़ गई। उसके पेट में गैस होने लगा। उसने रमेश से कहा, सुनो जी, मुझे इतना तीखा खाने की आदत नहीं है, मेरे पेट में गैस हो रही है, चलो ना डॉक्टर के पास चलते हैं।
अरे ऐसी छोटी छोटी बातों पर डॉक्टर के पास कौन जाता है? हाँ, कुछ दिन तीखा खाओ, आदत पड़ जाएगा।
रमेश ने मधु की बात को टाल दिया। मधु ने किसी से और कुछ नहीं कहा और आज रसोई में उसकी पाद निकल गई और जानकी बदबू सह नहीं पाई। जानकी वहाँ से भाग गई। रात को खाना खाने के बाद मधु रमेश के पास सो गई और नींद में दो तीन पाद मार दी। रमेश नींद से उठ गया।
अरे मधु, बदबू से मेरा सर चकराने लगा है, ये सब क्या कर रही हो तुम?
मैंने तो पहले ही कहा था कि मुझे डॉक्टर के पास ले चलो, पर तुमने नहीं सुना।
डॉक्टर के पास जाकर फालतू पैसे खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। कल से और ज़्यादा तीखा खाना खाओ, सब कुछ ठीक हो जाएगा।
मधु तीखा खाने लगी और इतने में गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई और रमेश उसी दिन दो किलो चिकन ले आया।
आज बड़ा बिरयानी खाने का मन कर रहा है। मधु, अच्छे से बिरयानी बनाना। हाँ,
और तीखी मिर्च डालना मत भूलना।
इतनी तीखी मिर्च डालना कि बिरयानी लाल रंग की बने, तभी तो बिरयानी खाने में मज़ा आएगा।
मधु चुपचाप वैसी ही बिरयानी बनाने लग गई। उसने बहुत ज़्यादा तीखी मिर्च डाल दी और बिरयानी खाकर सभी ने कहा।
वाह मधु, आज जाके तुमने कुछ अच्छा बनाया है, बहुत तीखा है।
तीनों ने मज़े से बिरयानी खाई, लेकिन बिरयानी खाते समय मधु की हालत खराब हो गई। अरे यार, इतनी तीखी बिरयानी कौन खाता है? क्या करूँ, खाना तो पड़ेगा ही। मधु ने कैसे भी करके बिरयानी खा लिया। उसका चेहरा लाल हो गया और उसी दिन उसका पेट भी खराब हो गया। रात को वो रसोई में खाना बना रही थी, तभी उसे ज़ोर से पॉटी आई।
अरे बाप रे, पेट में बहुत दर्द हो रहा है, मुझे अभी वॉशरूम जाना होगा। मधु bathroom जाने ही वाली थी कि तभी बाहर से जानकी ने चिल्लाकर कहा, बहू, जल्दी खाना बनाओ, हम सबको भूख लगी है। ठीक है ठीक है माँ जी। मधु bathroom नहीं जा पाई, लेकिन उसके पेट में दर्द बढ़ने लगा। क्या करूँ? हाँ यहीं पर कर देती हूँ, बाद में फेंक दूँगी। एक बर्तन के अंदर मधु ने पॉटी कर दी और उसे ढककर रख दिया। उसके बाद खाना बनाकर सबको खिला दिया और फिर वो सो गई। रसोई से अपनी पॉटी को फेंकना भूल गई। अगले दिन फिर से खाना बनाते वक्त उसे पॉटी आई। एक काम करती हूँ, उसी बर्तन में कर देती हूँ। मधु ने उसी बर्तन में फिर से कर दिया और ढककर खाना बनाने लगी। तभी रमेश ने आकर कहा,
मधु, आज मेरे दोस्त लोग आने वाले हैं। आज शाम को तुम्हें करीब बीस लोगों का खाना बनाना होगा।
ठीक है, मैं बना दूँगी, लेकिन मेरा पेट खराब है, मुझे डॉक्टर के पास जाना होगा।
फिर से वही बात, ये सब पेट वेट कल ही ठीक हो जाएगा। तुम खाना बनाने पे ध्यान दो।
रमेश ने बात को फिर से टाल दिया। ये लोग मुझे डॉक्टर के पास नहीं ले जाएँगे। हे भगवान, मुझे बचा लो। ऐसे ही चलता रहा तो मैं कुछ दिन में मर जाऊँगी। मुझे बचा लो भगवान। मधु ने पूरा दिन रसोई में बिता दिया। उसे bathroom जाने का भी मौका नहीं मिला। इसीलिए वो उसी बर्तन में बार बार पॉटी करती रही। शाम हो गई। रमेश के दोस्त लोग आ गए और खाने का इंतज़ार करते रहे। यहाँ बेचारी मधु अकेले क्या करेगी?
खाना तैयार हुआ?
नहीं, थोड़ा बाकी है।
और कितना टाइम लगेगा मधु? कुछ तो हुआ होगा। अरे, इस बर्तन में क्या है? ये बर्तन तो ढका हुआ है। मैं यहीं पहले ले जाता हूँ।
अरे नहीं, वो नहीं। रमेश के पास मधु की बात सुनने का टाइम नहीं था। वो उसी बर्तन को ले गया जिसमें मधु ने पॉटी करके रखी थी और अपने दोस्तों को वही सर्व कर दिया। सभी दोस्त लोग छीछी करने लगे।
छी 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 छी, हमें घर बुलाकर पार्टी खिलाता है।
तुझे शर्म नहीं आई रमेश? आज से तेरे साथ सभी दोस्ती खत्म।
ये बोलकर सभी चले गए। रमेश शर्म के मारे चुप हो गया। मधु रोने लगी और रोते हुए उसने सब कुछ बता दिया। मैं बार बार कह रही थी कि डॉक्टर के पास ले चलो, लेकिन तुमने नहीं सुना। तुम्हारी वजह से हुआ है आज ऐसा। रमेश को अपनी गलतियों का एहसास हुआ। मधु को डॉक्टर के पास ले जाया गया। डॉक्टर ने ज़्यादा तीखा खाने से मना कर दिया। उसके बाद से मधु के हिसाब से ही खाना बनने लगा और सभी खाने भी लगे और इसी तरह धीरे धीरे सब कुछ ठीक हो गया। अनीता की नई नई शादी हुई थी। घर में उसका पति विहान, सास जया और ससुर राजेंद्र थे। वाह अच्छा है, छोटा परिवार है, ना ननद का झंझट और ना जेठ जेठानी का। लेकिन अनीता को क्या पता था कि अभी उसके सिर पर छोटे परिवार की बड़ी ज़िम्मेदारी आने वाली थी। घर में अकेली बहू होने के कारण अनीता ने शादी के दूसरे ही दिन से घर की सारी ज़िम्मेदारी उठा ली थी। सुबह सुबह जब वो चाय लेकर सास और ससुर के कमरे में गई तो अनीता ने तुरंत चाय का ट्रे टेबल पर रखकर अपने हाथों से नाक बंद कर लिया।
कितनी गंदी बदबू आ रही है। ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने सुसु और पॉटी कर दी हो। क्या बात है बहू? कुछ नहीं माँ जी, पता नहीं कहाँ से बदबू सी आ रही है। अब दरअसल बात यह है बहू की तेरे पिताजी को आर्थराइटिस की बीमारी है, जिसके कारण वो ठीक तरह से चल नहीं पाते हैं और जब उन्हें सुसु या पॉटी लगती है तो वो जब तक bathroom में जाते हैं तब तक उनकी सुसु पॉटी बिस्तर पर ही निकल जाती है। ओहो तो ये बात है, लेकिन अभी पापा हैं कहाँ? वो अभी bathroom में है, लेकिन बिस्तर में सुसु पॉटी लगी हुई है तो इसे अब धोना पड़ेगा। ये सुनकर तो अनीता के होश उड़ गए कि कहीं सास सुसु पॉटी साफ़ करने के लिए उसे न कह दे। अनीता मन ही मन बोल उठी, ओह नो, ये मुझसे नहीं होगा, ये मैं कहाँ फंस गई यार। अनीता को परेशान देखकर जया बोली, तू परेशान मत हो बहू, ये सब मैं साफ़ कर दूँगी, मुझे तो अब आदत पड़ गई है। जया गंदे चादर को धोने के लिए bathroom में ले जाने लगी, तभी विहान भी वहाँ आ गया और उसने जया की सारी बातें सुन ली थी। विहान ने जया से कहा,
नहीं माँ, अब तुम ये सब नहीं करोगी। तुम्हारी उम्र आराम करने की है। बहुत काम कर लिया तुमने।
मैं नहीं करूँगी तो कौन करेगा?
अनीता है ना? अनीता करेगी। अनीता, जाओ ये चादर धो दो।
उस चादर को देखकर तो अनीता का मन उल्टी करने का हो रहा था। बेचारी यही सोच रही थी कि सुसु पॉटी लगी हुई चादर वो धोएगी कैसे, लेकिन विहान के कहने पर वो मना भी नहीं कर पाई और चादर लेकर धोने चली गई। चादर धोते समय, आज तो धो लिया, लेकिन आज के बाद ऐसी गंदी चादर मैं कभी नहीं धोऊँगी, मुझे कुछ करना पड़ेगा। उस दिन अनीता शाम को बाज़ार गई, उसे कुछ सामान खरीदना था। तभी उसने देखा कि एक औरत केमिस्ट की शॉप से अपने बच्चे के लिए डायपर खरीद रही थी। हाँ, पापा भी तो डायपर पहन सकते हैं, मैं पापा जी के लिए डायपर खरीद लेती हूँ। अनीता ने केमिस्ट की शॉप से डायपर खरीद लिया और घर ले आई। डायपर लाकर अनीता ने उसे बेडरूम में रख दिया। रात में जब विहान की नज़र उस डायपर पर पड़ी,
अरे अनीता, ये डायपर कौन लेकर आया है?
मैं लाई हूँ।
लेकिन अभी क्यों? अभी तो हमारे घर में कोई बच्चा भी नहीं है। क्या अभी से बच्चे के लिए सामान खरीद कर जमा करना शुरू कर दिया है क्या?
नहीं, ये हमारे बच्चे के लिए नहीं है।
तो फिर किसके लिए है? घर में इसे कौन पहनेगा?
पापा पहनेंगे। पापा चल नहीं पाते हैं, इसलिए उनकी सुसु पॉटी बिस्तर पर निकल जाती है। इसलिए आज से पापा डायपर पहनेंगे। इससे बिस्तर भी गंदा नहीं होगा और बदबू भी नहीं आएगी।
अरे वाह, ये तो तुमने बहुत अच्छा आइडिया सोचा है।
उस रात अनीता ने अपने ससुर को डायपर पहनने के लिए दिया, जिसके बाद ससुर राजेंद्र डायपर पहनकर सो गए। अगले दिन जब सुबह उन्हें सुसु पॉटी आई तो उन्होंने डायपर में ही कर दिया। बाद में उस डायपर को अनीता घर के बाहर कूड़ेदान में डाल देती। अब रोज यही सिलसिला चलने लगा। चलो, सुसु पॉटी वाली चादर धोने से तो मुक्ति मिली, लेकिन अब यूँ रोज रोज डायपर फेंकने कूड़ेदान के पास जाना पड़ता है। आस पड़ोस के लोग मुझे घूर घूर कर देखते हैं, ना जाने क्या बातें करते होंगे मेरे बारे में। धीरे धीरे दिन गुजरने लगे। रोज की तरह एक दिन अनीता अपने ससुर का डायपर फेंकने कूड़ेदान के पास गई। हम्म कितने दिनों से कूड़ा उठाने वाली गाड़ी नहीं आई। कचरा कूड़ेदान के बाहर तक बिखर गया है। अब इस डायपर को कहाँ फेंकूं? यहाँ तो पिछले कई दिनों के डायपर अब तक पड़े हुए हैं। कितनी गंदगी हो रही है। हे भगवान, अब इस डायपर से छुटकारा दिला दो। अनीता उस डायपर को वहीं फेंक कर घर आ जाती है, लेकिन उस दिन भी कूड़ा उठाने वाली गाड़ी नहीं आई और कॉलोनी की सड़क पर कचरा बिखर गया।
आवारा कुत्तों ने वहाँ फेंके हुए कई सारे डायपर दांतों से फाड़ दिए और इधर उधर फेंक दिए। कुछ कुत्तों ने गंदे डायपर फाड़कर अनीता के घर के दरवाजे पर लाकर रख दिए। शाम को जब अनीता सब्ज़ी लाने के लिए घर से बाहर निकली तो उसका पैर गंदे डायपर पर पड़ा। उफ, बस यही कमी बाकी रह गई थी। पूरी कॉलोनी में गंदे डायपर इधर उधर बिखरे हुए थे और अब हमारे घर के दरवाजे पर भी। इन कुत्तों को भी पता चल गया कि ये डायपर हमारे घर से फेंके गए हैं। अनीता ने घर के अंदर जाकर पैर धोए और दोबारा बाहर आई और सब्ज़ी लेने निकल पड़ी। रास्ते में उसने देखा कि कॉलोनी की औरतें आपस में बातें कर रही थी। अरे, ये डायपर ना जाने किसके हैं? पूरे कॉलोनी में बिखरे हुए अभी तो किसी के घर में बच्चा भी नहीं हुआ। अरे, ये जया की नई बहू अनीता है ना? मैंने उसे ये डायपर फेंकते हुए देखा है। लेकिन विहान की तो अभी नई नई शादी हुई है, अभी तो बच्चा भी नहीं हुआ, फिर उनके घर में डायपर कौन पहनता होगा? अरे ना जाने कौन पहनता है, लेकिन अनीता ये डायपर फेंकती है। कहीं वो डायपर में सूसू पॉटी तो नहीं करती? राम राम राम, क्या आजकल की लड़कियाँ ना जाने कितनी आलसी हो गई हैं, इस उम्र में भी डायपर में सूसू पॉटी। लेकिन हमें कुछ करना पड़ेगा। हाँ हाँ बहन, अब इस तरह कॉलोनी में गंदगी तो नहीं देख सकते, हम जया से बात करेंगे। इन आंटियों को लगता है कि मैं डायपर में सूसू पॉटी करती हूँ, मुझे इनकी गलतफहमी दूर करनी होगी। पहले बाज़ार का काम कर लूँ। ये सोचकर अनीता सब्ज़ी लाने बाज़ार चली जाती है। सब्ज़ी लेकर जब वो घर लौटती है तो देखती है कि कॉलोनी की औरतें जया से शिकायत कर रही थी। देखो जया बहन, अपनी बहू को समझा लो कि यूँ कॉलोनी को डायपर से गंदा न करे। पूरी कॉलोनी में गंदे डायपर इधर उधर फेंके हुए हैं। लेकिन मेरी बहू तो कचरे की पेटी में ही डायपर डालती है। अनीता ये सब सुन रही थी। उसने कॉलोनी की औरतों से कहा, आंटी जी, मेरी वजह से आप लोगों को परेशानी हुई, उसके लिए मैं आप सभी से माफ़ी मांगती हूँ। आप लोगों को लगता है ना कि ये डायपर मैं पहनती हूँ तो ये सच नहीं है। ये डायपर मैं नहीं, बल्कि मेरे ससुर जी पहनते हैं क्योंकि वो ठीक तरह से चल नहीं पाते हैं और bathroom तक पहुँचने से पहले ही उनकी सूसू पॉटी निकल जाती थी, इसलिए मैं उनके लिए डायपर लाई थी। और रही बात गंदगी की तो कचरा उठाने वाला कई दिनों से नहीं आ रहा, इसलिए आवारा कुत्तों ने कॉलोनी में डायपर फाड़कर यहाँ वहाँ फेंक दिए। मैं अभी कॉलोनी साफ़ कर देती हूँ। अनीता उसी समय झाड़ू लेकर पूरी कॉलोनी को साफ़ करने लगी और सारे डायपर उठाकर एक बड़ी पॉलीथीन में इकट्ठा किया और कॉलोनी से बाहर जाकर कचरा गाड़ी में डाल दिया। शाम को जब विहान ऑफ़िस से घर लौटा तो अनीता और जया ने उसे सारी बात बताई।
सॉरी अनीता, तुम्हें ससुराल में ये सब करना पड़ रहा है।
अनीता बहू, मेरी वजह से तुम्हें बहुत कुछ झेलना पड़ रहा है। इस सब के लिए मैं तुमसे माफ़ी माँगता हूँ।
नहीं पापा, ऐसा मत कहिए, आपकी सेवा करना तो मेरा फ़र्ज़ है, मुझे इससे कोई परेशानी नहीं है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि आपके दोनों पैर ठीक हो जाएँ, इसलिए नहीं कि मुझे आपके डायपर फेंकने पड़ते हैं, बल्कि इसलिए ताकि आप भी दूसरों की तरह अपने पैरों पर अच्छी तरह से चल पाए।
हम सब भी यही चाहते हैं अनीता, लेकिन ये कैसे हो सकता है? पापा के दोनों घुटनों में आर्थराइटिस है और ये कभी ठीक नहीं हो सकता है।
ठीक हो सकता है विहान, पापा के पैर पहले की तरह हो जाएँगे।
वो कैसे?
नी रिप्लेसमेंट से अच्छे डॉक्टर से इलाज करवा के हम पापा के दोनों घुटनों का ऑपरेशन करवाएँगे। पापा के दोनों घुटने नए लगा दिए जाएँगे, जिसके बाद पापा अपने पैरों पर पहले की तरह चल पाएँगे और उन्हें bathroom तक जाने के लिए ज़्यादा वक्त भी नहीं लगेगा।
लेकिन नी रिप्लेसमेंट का खर्चा बहुत ज़्यादा है।
नो प्रॉब्लम तुम भूल गए क्या कि तुम्हारे ऑफ़िस की तरफ़ से तुम्हें मेडिकल इंश्योरेंस मिलता है, जिससे तुम अपने माता पिता का भी इलाज करा सकते हो और तुम्हारी जेब से एक रुपया भी खर्च नहीं होगा।
हाँ मैं तो भूल ही गया था। तुमने सही याद दिलाया। सच में तुम्हारा दिमाग काफ़ी तेज चलता है। मैं कल ही शहर के सबसे अच्छे अस्पताल में पापा के नी रिप्लेसमेंट की बात करता हूँ।
सिर्फ़ तुम क्यों? मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी। दूसरे दिन अनीता और विहान डॉक्टर के पास जाते हैं और राजेंद्र के नी रिप्लेसमेंट की बात करते हैं।
आप जल्द से जल्द पेशेंट को यहाँ एडमिट करवा दें। हम जल्द ही उनका ऑपरेशन कर देंगे और कुछ ही महीनों के बाद उनका घुटना बिल्कुल फिट हो जाएगा।
अगले ही दिन अनीता और विहान राजेंद्र को अस्पताल में भर्ती करवा देते हैं। डॉक्टरों की टीम ने राजेंद्र के घुटने का ऑपरेशन करके उन्हें नए घुटने लगा दिए। ऑपरेशन के कुछ दिनों के बाद राजेंद्र को अस्पताल से छुट्टी मिल गई। अनीता और विहान उन्हें घर ले आए, जिसके बाद अनीता ने अपने ससुर राजेंद्र की खूब सेवा की। कुछ महीनों के बाद धीरे धीरे करके राजेंद्र अपने पैरों पर अच्छी तरह से चलने लगे। अब वो पहले की तरह चल पाते थे। एक दिन।
अनीता बहू, तेरी वजह से मेरे दोनों पैर ठीक हो गए हैं। अब मुझे bathroom तक जाने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता और अब मैं डायपर भी नहीं पहनता हूँ। यह सब तेरी वजह से हुआ है।
हाँ अनीता बहू, तूने हमें सही रास्ता दिखाया और अपने ससुर की बहुत सेवा की है। अब तुझे गंदे डायपर फेंकने से भी छुटकारा मिल गया है। मेरे और तेरे पापा की तरफ़ से ये उपहार तुम्हारे लिए। जया ने अनीता को ज्वेलर्स की दुकान का एक डिब्बा दिया। जब अनीता ने उस डिब्बे को खोला तो उसमें सोने का हार था जिसे देखकर अनीता बहुत खुश हो गई। थैंक यू माँ जी थैंक यू पापा I am very lucky.
बहू, लकी तो हम हैं कि हमें बहू के रूप में तू मिली है।
अनीता और विहान दोनों ने जया और राजेंद्र के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लिया।